पाकिस्तान को बने हुए 73 साल हो चुके हैं, लेकिन अहले ईमान को, अहले कलीसिया को, ईमानदारों को, यीशु मसीह की पैरवी करने वालों को आज़ाद हुए 2020 साल हो चुके हैं। जब आपने कैलेंडर परचेज़ किया था, कैलेंडर को जाकर घर देखिएगा, उसके ऊपर अलग डेट लिखी हुई है, वो लिखी है 5720 इस तरह के। उनका जो यहूदियों का जो माह है वो 5000 चलता है, हमारा 2000 है, उनका 5000 है, क्योंकि आदम से लेकर यीशु मसीह तक और फिर यीशु मसीह की सलीब पर जान देने के बाद का जो हिस्सा है इसको वो एवेल्युएट करते हैं। जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है वो इसके मुताबिक जब हम देखें तो ग्रेगोरियन कैलेंडर जो है वो यीशु मसीह की मौत के बाद और जी उठने के बाद ये वजूद के अंदर आया। इस वजह से कहते हैं कबल अज़ मसीह और बाद अज़ मसीह। बाद अज़ मसीह का मतलब है यीशु मसीह के मरने और जी उठने के बाद, और कबल अज़ का मतलब है पहले। तो ये कैलेंडर इस तरह वजूद के अंदर आया। तो हमें आज़ाद हुए कितने साल हो चुके हैं? 2020 साल हो चुके हैं। खुदावंद का फजल है कि खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में ये मौका अता किया ताकि हम जिस्मानी आज़ादी के साथ साथ रूहानी आज़ादी का भी जश्न मना सकें। और ये बड़ी खूबसूरत बात है कि वाहिद हम एक ऐसी कौम है जिसका फ़ख्र खुदावंद यीशु मसीह नासरी है, क्योंकि निजात ना आसमान से ना ज़मीन से है, निजात किस में है? यीशु नाम में है। आसमान के तले ज़मीन के ऊपर आदमियों में से किसी और को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया, एक ही नाम और वो नाम यीशु नाम है। आइए उसी का शुक्र अदा करते हुए आज के दर्स पर गौर करेंगे कि खुदावंद की शीरी और फरमूदा आवाज़ हम सब के लिए क्या है। मरकज़ी हवाला हम सब के लिए खुदावंद यीशु मसीह की मार्फत लिखा गया मुकाशफा, जो कि दर हकीकत खुदावंद यीशु मसीह ही का है, लेकिन लिखवाने वाले यूहन्ना आरफ हैं, उसका 19वां बाब और उसकी 11वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ेंगे। Revelation chapter number 19 verse number 11 to 16। सुल्तानुल आरफीन हज़रत यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई मुकाशफा की किताब, उसका 19वां बाब और उसकी 11वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक खुदा उनके पाक कलाम को पढ़ेंगे। मुकाशफा की किताब बाब नंबर 19 और उसकी 11वीं आयत। खामोशी इख्तियार कीजिएगा ताकि हम खुदा के कलाम को पढ़ने वाले बन सके, क्योंकि खुदा ने सब नामों से ज़्यादा अजमत किसको बख्शी है? अपने कलाम को बख्शी है। अगर हम उसकी अजमत करेंगे तो हम लायक ठहरेंगे कि उसकी बारगाह में दाखिल हो, वरना आप जानते कि हमारा क्या हशर हो सकता है। आइए देखते हैं कि खुदा की बात हम सबके लिए क्या है। मुकाशफा 19वां बाब और उसकी 11वीं आयत से खुदा के कलाम को पढ़ेंगे। देखते हैं कि खुदा के पाक कलाम के अंदर हम सबके लिए क्या लिखा है। मैं गौर पढ़ता हूँ, गौर से सब लोग सुने। लिखा है 11वीं आयत के अंदर, फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा और क्या देखता हूँ कि एक सफ़ेद घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो सच्चा और बरहक कहलाता है, और वो रास्ते के साथ इंसाफ और लड़ाई करता है, और उसकी आंखें आग के शोले हैं और उसके सर पर बहुत से ताज हैं, और उसका एक नाम लिखा हुआ है जिसे उसके सिवा और कोई नहीं जानता। और वो खून की छिड़की हुई पोशाक पहने हुए है और उसका नाम कलाम खुदा कहलाता है। और आसमान की फ़ौजें सफ़ेद घोड़ों पर सवार और सफ़ेद और साफ महीन कुतानी कपड़े पहने हुए उसके पीछे पीछे हैं। और कौमों के मारने के लिए उसके मुंह से एक तेज़ तलवार निकलती है, और वो लोहे के असा से उन पर हुकूमत करेगा और कादिर मुतलक खुदा के सख्त गज़ब की मैं के हौज़ में अंगूर रोदेगा। और उसकी पोशाक और रान पर ये नाम लिखा हुआ है, बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद। किताब मुक़द्दस का पढ़ा जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। जमात कहे आमीन। आइए अपने सर को झुकाएंगे, चंद लम्हात की खामोशी इख्तियार करते अपने दिलों को खाली करेंगे। अब वो वक्त आ चुका है जिसकी वजह से खुदा ने अपने नाम को अज़मत बख्शी, वो खुदा का कलाम है। तो खुदा के कलाम के लिए हम यहाँ पर आए हैं क्योंकि ये हमारी रूहानी खुराक है। दिन भर हमने खाना खाया, अब ज़रूरत है कि रूहानी खुराक को भी नोश करें। अपने लिए, मेरे लिए, बैठी जमात के लिए, मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट के लिए, इलेक्ट्रिसिटी के सारे प्रोग्राम के लिए और ख़ास तौर पर हवादारी के हाकिम के लिए कि हमारे जहनों में से दूर हो, क्योंकि जिस काम के लिए हम आए उसको पूरा कर सके और खुदा के कलाम को जानने वाले बन सके। सब लोगों की आंखें बंद हो जाएं और आंखें बंद कर कर शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। कदूस कदूस मेहरबान खुदा, खुदा कादिर आसमानी बाप, अब्दियत के बादशाह, खान ज़ादे खुदा अलीम, आपका शुक्रिया अदा करते हैं आज किस मौका घड़ी के लिए पैर जितनी हमने सना की आपने हमें संभाल रखा। जो खुदा के पाक कलाम को पढ़ने, सुनने, समझने वाले हमारे ज़हनों को वुसअत इख्तियार कीजिएगा, क्योंकि आसमान आपके जलाल और ज़मीन आपकी दस्तकारी का एक अजूबा है के वसीला से, आमीन। बाइबल मुक़द्दस के अंदर लिखा हुआ है, खुदा उनका खौफ हिकमत का, खुदा उनका खौफ हिकमत का। तो जब हमारे पास खौफ होगा हमारी हिकमत उस वक्त स्टार्ट होगी। आइए किताब मुक़द्दस में से देखते हैं कि खुदा उनका दर्स हम सब के लिए क्या है। किताब मुक़द्दस में से जो हमने हवाला पढ़ा मुकाशफ़ा की किताब में से लफ्ज़ मुकाशफ़ा यूनानी ज़ुबान के लफ्ज़ से निकला, जिसके मायने है मुनकशिफ करना, किसी भेद को उजागर करना, ऐसा भेद जो कि खुला हुआ है। मिसाल के तौर पर आपके घर किसी मेहमान की आमद होती है और आपको पता कि मेहमान ने आना है। अब मेहमान को पता कि मैंने जब आपके घर आना तो आपने कुछ ना कुछ स्पेशल बनाया होगा, लेकिन उसको ये नहीं पता कि आपने क्या बनाया। जब जो बर्तन आपके पास है जिसके अंदर आपने उसको सर्व करना है, जब वो उस ढक्कन के ऊपर से कैप को, उस बर्तन के ऊपर से ढक्कन को दूर करेगा, कैप को रिमूव करेगा, तब उसको पता लगेगा कि उसके अंदर खाना क्या है। तो ये हकीकत के अंदर क्या है, मुकाशफ़ा। थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत है, ढक्कन उठाने की जरूरत है, खुला हुआ भेद है। बहुत सारी ऐसी बातें जिनका मफहूम खुदा ने खुद बयान कर दिया और बहुत सारी बातें ऐसी हैं जिनका बाद पुराने अहदनामे के अंदर जिसका जिक्र है। और ये वो किताब है जो 65 किताबों को मरबूत करती, पुल का काम करती है। अहद अतीक हमें हमारी तारीख़ बताता है और जो नया अहदनामा ये हमें मेरा हाल बताता है। लेकिन मुकाशफ़ा की किताब ऐसी किताब है जो हमारे मुस्तकबिल के बारे में हमें रहनुमाई अता करती है। बिलफर्ज़ अगर मुकाशफ़ा की किताब ना लिखी जाती तो हमें पता नहीं था होना कि हमारा क्या हाल होना है। खुदा यसू मसीह ने तो हमें कह दिया कि हम उसके मुबारक लोग हैं, उसके मानने और जानने वाले हैं, लेकिन इसके बाद क्या होगा, ये हमारी बड़ी जुस्तजू रहती है कि हम कल की बाबत जाने के कल क्या होगा। तो मुकाशफ़ा की किताब हमें रहनुमाई अता करती है मुस्तकबिल के बारे में, आने वाली चीज़ों के बारे में कि आगे क्या होगा। और इसको लिखने वाला और कोई नहीं बल्कि यूहन्ना रसूल है।
वही यूहन्ना रसूल जो खुदावंद यीशु मसीह के साथ रहा करता था। पेशे के एतबार से ये शख्स माहीगीर था, यूहन्ना अस्तबागी का शागिर्द था और साथ ही साथ ये यीशु मसीह से प्यार करता, यीशु मसीह का दलेर शागिर्द था। और यीशु मसीह ये चाहते थे कि ये मेरे साथ रहे। और जब यीशु मसीह सलीब के ऊपर मौजूद थे तो यीशु मसीह ने जिस शागिर्द के सुपुर्द अपनी माँ को किया वो यही यूहन्ना रसूल था। और ये वो रसूल है जो यीशु मसीह की खातिर बड़ा दलेर रहा, किसी से डरा नहीं। और एक ऐसा वक्त आया कि जब इन्होंने अपनी मुनादी का आगाज़ किया यीशु मसीह के सऊद आसमानी के बाद, तो जो गैर अक़वाम थी, जो हसद रखने वाले थे, जो क्रिटिक्स थे, मुखालिफीन थे, उन्होंने इसको पकड़ा और पकड़ने के बाद तेल के कड़ा में उतार दिया बगैर कपड़ों के, बरहना करके, ताकि ये जल जाए और मर जाए और हमारी जान छुट जाए। लेकिन देखिए बाइबल मुक़द्दस मरकस की किताब के अंदर क्या लिखा हुआ है, जो ईमान लाए वो क्या पाएगा? निजात पाएगा। और जो ईमान ना लाए मुजरिम ठहराया जाएगा। और जो ईमान लाएगा, ईमान लाने वालों के दरमियान ये मोजज़ात होंगे कि वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, सांपों और बिच्छों को कुचलेंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज़ पिएंगे तो उनको कुछ इज़ारे ना पहुंचेगा। तो यहाँ पर इनको हलाक किया गया, लेकिन खुदा का फजल देखिए कि जब इनको तेल के कड़ा के अंदर उतारा गया तो एक बाल भी बांका ना हुआ। फिर इसके बाद उन्होंने और कोशिश की और एक और दूसरे मजहब का रहनुमा था, उन्होंने एक मैं का इंतखाब किया, उसके अंदर जहर मिलाया और ज़बरदस्ती इनको पिलाने की कोशिश की। जब इन्होंने उस गिलास को उठाया, उस कप को उठाया, तो उसके ऊपर सलीब का निशान बनाया और उसके अंदर से जो शैतान है, हैवान है, सांप की शक्ल में वहाँ से निकला और तब भी इनकी जान को राहत मिली और ये बच गए। फिर दूसरी दफ़ा इन्होंने ऐसे ही किया, दोबारा एक मैं पिलाई, लेकिन देखिए जब उन्होंने उस मैं को पिया तो उनको कुछ इज़ारे ना पहुँचा। हालेलुया। हमारा ईमान इस तरह कामिल होना चाहिए, सिर्फ बतूनी नहीं बनना, बातें करने वाले नहीं बनना, बल्कि करके भी दिखाना है। पतरस रसूल ने से यीशु मसीह ने कहा था तुम भी जाना चाहते हो तो जा सकते हो, लेकिन पतरस रसूल ने क्या कहा, खुदावंद हमेशा की ज़िंदगी की बातें तो, और हम जान गए और ईमान लाए। उसने दो बातें कही थी, हम ईमान लाए और जान गए। जितने यहाँ पर बैठे हैं आप सब ईमान लाते हैं, लेकिन जानते कुछ ही लोग हैं, और जो जानते हैं उनका असर नजर आता है। हमने ईमान लाने के साथ यीशु मसीह को जानना भी है कि हम किस तरह रह सकते हैं। तो यूहन्ना रसूल ने यीशु मसीह को जाना और कभी भी नहीं डरे। फिर उन्होंने कहा ये तो मरता नहीं, हमने इसको ख़त्म करना है। फिर इनको पतमस नामी जजीरे के अंदर जलावतन कर दिया गया और लोग ये चाहते थे कि वहाँ पर ये मर जाए, लेकिन खुदा की कुदरत देखिए, पतमस के जजीरा के अंदर खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से ऐसी किताब नाजिल हुई जिसको भी हमने पढ़ा है, वो है मुकाशफ़ा की किताब। हालेलुया। जहाँ पर कोई मौजूद नहीं था, लेकिन इसके बावजूद पतमस के जजीरा के अंदर खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से इन पर इल्हाम नाजिल हुआ और वो इल्हाम क्या था? मुकाशफ़ा की किताब का। चौथी इंजील को लिखने वाला, तीन खतूत को लिखने वाला और आखिरी किताब को लिखने वाला भी यही रसूल है। अगर खुदा इसको इस्तेमाल कर सकता तो क्या हम नहीं इस्तेमाल हो सकते? इस बात पर गौर करें। अक्सर व बेशतर ऐसा होता है कि जब हम खुदा के पास आते हैं तो हमारी टांग खींचने वाला जो हमारा दुश्मन है वो हमें तंग करता है कि हम खुदा के पास ना जाए। ज़रा सी मुश्किल, ज़रा सा गिर जाने की वजह से, ठोकर लगने की वजह से जब हम खुदा से थोड़ा सा दूर जाते हैं उसको मौका मिल जाता है। देखिए रसूल बूढ़ा है, कुछ भी उसके पास नहीं, जिंदगी बहुत कम है। अगर वो होता वो कहता खुदावंद आपने मुझे तेल के कड़ा से बचाया, अच्छी बात है, मैंने जहर भी पिया, मैं बच गया, लेकिन यहाँ पर क्या ना खाने को है, ना पीने को है, ना मेरे रिश्तेदार है, ना मेरे अजीज है, और मुझे धूप तंग करी, ये कैसा खुदा है? लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। आज हमारा ईमान ऐसा है, हम यहाँ से बाहर निकल के और बुरे बुरे दावे करना शुरू कर दे कि खुदाओं ने हमारे लिए क्या किया। 206 हड्डियाँ आपके जिस्म के अंदर मौजूद है, आपके पास एक दिल है, सबके पास दो दो गुर्दे हैं, दो आंखें हैं, दो कान हैं, एक नाक है, एक जुबान है। क्या क्या चीज़ है जो खुदा ने आपको नहीं दी। अपने जिस्म को गिनने लग जाए तो शायद मैं कहता हूँ कोई ऐसा इंसान ना हो जो शुक्रगुजारी करके ना सोता हो।
हमें अपने जिस्म के लिए शुक्रगुजारी करनी है। ऑक्सीजन को देखें जिसको हम लेते हैं, अगर आप ऐसी जगह पे जाए, अगर आप स्पेस आउट ऑफ स्पेस जाएं तो जो साइंसदान है वो कहता है कि हम मर जाएंगे। और फिर ऐसा वक्त भी आता है जो आईसीयू के अंदर आदमी मौजूद होता है उसको भी ऑक्सीजन लगाई जाती है, लेकिन वो ऑक्सीजन महंगी होती है। लेकिन शुक्र करें खुदा का हमें फ्री ऑक्सीजन मिली है। वो अपनी मुट्ठी खोलता और हर जानदार की ख्वाहिश को पूरा करता है। सो आज के शाम जिस मौजू पर हम गौर करेंगे वो है अबदी सल्तनत। क्या है कलीसिया? अबदी सल्तनत। अबदी का मतलब होता है लाजवाल, जो ख़त्म होने वाले नहीं, और सल्तनत का मतलब होता है मुमलकत। जिस मुमलकत के अंदर हम रहते हैं हम भी जानते हैं ये ख़त्म हो जाने वाली है, लेकिन जिस सल्तनत की मैं आपको खुशखबरी देने के लिए आया हूँ, गारंटी है, जिस जगह पर मर्जी लिख ले, अगर आप ईमान के अंदर कामिल होंगे तो आप उसकी बारगाहों में दाखिल होंगे जिनके जामे बर्रे के खून से धुले होंगे। हालेलुया। नारा इतनी जोर से लगाया करें शैतान का कलेजा फट जाए। हालेलुया। अबदी सल्तनत पर हम गौर करेंगे कि अबदी सल्तनत है क्या। हम जब हम गौर करते हैं अपने आबाओ अजदाद पर तो बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि आदम से जो नस्ल का है इंसानियत का आगाज़ हुआ। दुनिया के अंदर पहला बादशाह कौन था? दुनिया के अंदर, हिस्ट्री के अंदर, तारीख के अंदर पहला बादशाह कौन था? कभी सुना हो, गौर किया हो, बाइबल में से पढ़ा हो? दुनिया की तारीख के अंदर, बाइबल मुक़द्दस के अंदर पहला बादशाह कौन था?
साउल बादशाह।
Very good. और पहला बादशाह था, Very good.
नमरूद। नमरूद बादशाह।
कौन बादशाह था?
नमरूद बादशाह।
नमरूद बादशाह था। पैदाइश की किताब 10वां 11वां बाब जब आप यहाँ पर पढ़े, एक शख्स का नाम नमरूद, दुनिया का जो बादशाह होकर गुजरा है, पैदाइश की किताब 10वां 11वां बाब अभी निकाल के पढ़े, वहाँ पर लिखा है नमरूद बादशाह शिकारी होकर गुजरा और उसके जैसा कोई बादशाह नहीं। फिर इसके बाद इसराइलियों ने अपने बादशाह का आगाज़ किया। पहला बादशाह इसराइल का यहोवा बादशाह था। मैंने बात की दुनिया की कुरा अर्ज़ की, मैंने वर्ल्ड की बात की है, मैंने बाइबल की बात नहीं की। ज़रा गौर से समाप्त फरमा लें।
कि अल्लाह हुक्मरान थे।
खैर अगला हिस्सा, नमरूद बादशाह जब आया,
कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि हुक्मरानों के ताबे रहो, जो हुक्म दिया जाता है वो हुक्म जो बनाए जाते हैं वो खुदा की तरफ से हैं। जी।
अगला हिस्सा, इसके बाद नमरूद जब बादशाह बन गया तो वो इसलिए बादशाह बना क्योंकि वो शिकारी था। क्या था?
शिकारी।
शिकारी। आप जानते हो शिकार करते तो वो किसी जानवर से डरता नहीं था, वो उनको मारता, तो लोग उसे डरते थे, अगर ये खौफनाक जानवरों को मार सकता तो हमें भी मार सकता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता के गुलाम हुए, फिर लोगों ने इसको अपना बादशाह बनाना शुरू कर दिया। बादशाह मुकम्मल तौर पर नहीं बना, बल्कि लोग सिर्फ इसे डरा करते, इसकी इज्जत किया करते थे, इसलिए इसको बादशाह का टाइटल या बाइबल मुक़द्दस के अंदर दिया गया। फिर इसके बाद अगला हिस्सा आता है कि इस तरह लोगों ने अपने बादशाह बनाने शुरू कर दिए और फिर कौम बनी इसराइल के ऊपर खुदा उनका हाथ रहा। फिर आप जानते हैं कि इससे पहले जब आप नूह का वाक़या पढ़े तो तूफ़ान नूह के वक्त जो था बहुत ज़्यादा बर्बादी जो थी, बदी जो थी अरूज पर पहुंच चुकी थी, और खुदा ने नूह को कहा कश्ती बना रहा हूँ तुझे वहाँ से निकालूंगा। जो बाकी लोग जो थे वो मर गए। यहाँ पर भी खुदा चाहता था कि मेरी सल्तनत कायम हो, जैसे तेरी मर्जी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी पूरी हो, और वो यही चाहता था कि ज़मीन पर भी पूरी हो, लेकिन ज़मीन पर पूरी नहीं होती, इस वजह से खुदा ने ज़मीन को ख़त्म कर दिया। अगला हिस्सा में पता लगता है कि खुदा ने फिर अब्राहम के साथ वादा किया कि तेरे सुलब से एक बेटा पैदा होगा जो कौमों, कबीलों और उम्मतों का बाप होगा। वो कौन था? इसहाक। इसहाक के बाद कौन पैदा हुआ?
याकूब। और याकूब के कितने बेटे थे? 12, जो कि इसराइल कहलाए, अहले यकूब कहलाए, और जो आज पूरी दुनिया के अंदर मुकीम है, जिसके अंदर से नस्लें, कौमें, कबीले जो है वो पैदा हुए। अब जब ये 12 कबीले आते हैं तो यहाँ पर एक ये मुल्क के अंदर जो कौन सा था? मिस्र का था। जब मुकद्दस यूसुफ गए, इसके बाद उनके खानदान गए, तो उन्होंने वहाँ पर नस्ल बढ़ाई, और जब नस्ल बढ़ती है तो नस्ल बढ़ने के फ़ौरन बाद वहाँ पर उन्होंने खुदा के नाम को जलाल दिया। लेकिन कुछ सालों के बाद एक नया बादशाह है मिस्र का, जो कि ये चाहता था कि ये लोग ना बढ़े, क्योंकि अगर ये बढ़ गए तो हमें नुकसान पहुँचा सकते हैं। इस बात को मद्देनजर रखते हुए उसने अपने आप का दिफा करते हुए उनको अपना मती बना लिया, उनको गुलाम बना लिया, और 430 वर्ष की गुलामी उनके ऊपर आ गई। कितने वर्ष की?
430।
430 वर्ष, बहुत सारे साल हैं। 430, एक दो साल नहीं, 400, 100 से भी ज़्यादा। 430 सालों की कितनी नस्लें आई, कितने लोग आए, पूरी पुश्तें ख़त्म हो गई होंगी इस दौरान। लेकिन खुदा की नज़र अपने लोगों पर थी। जब उसको गिड़गिड़ाते थे, पुकारते थे, तो फिर खुदा ने आखिरकार अपने बंदे का इंतखाब किया, जिसका नाम क्या था? जनाब मूसा। वो उनको वहाँ से निकाल कर लाया। खुदा ने कहा मैं अब तेरे साथ रहूँगा। और ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा। बहुत सारे बादशाह आए, उमरा आए, वुज़रा आए। आखिरकार फिर एक ऐसा वाक़या, जब हम पहली सलातीन, दूसरी सलातीन और तवारीख की किताब को पढ़ते हैं तो यहाँ पर पता लगेगा फिर उनको बाबुल की असीरी ने पकड़ लिया। किसकी असीरी? और ये कितने साल की थी? 70 साल की थी। कितनी कलीसिया? 70 साल की बाबुल की असीरी थी। और यहाँ पर फिर लोग दोबारा चिल्लाते थे और कहते थे कि हमें खुदा यहाँ से निकाल। लेकिन खुदा ने उनको यहाँ से निकाला। कैसे निकाला, यही हमारा आज का टॉपिक है कि खुदा ने उनको निकाला तो सही, लेकिन आज इसके दरमियान जो वाक़या पेश आया, हमारी अबदी सल्तनत क्या है, कौन सी सल्तनत है जिसकी हम खुशखबरी लेने के लिए यहाँ पर आए हैं, और कौन सी सल्तनत ऐसी है जो ख़त्म हो जाने वाली है। अब जब हम आगे बढ़ते हैं, अब मुझे बताएं इसराइल का पहला बादशाह कौन था? साउल बादशाह। सब बताएं कौन था? दूसरा बादशाह, दूसरा कौन था? तीसरा बादशाह,
तीसरा बादशाह
तीसरा बादशाह, तीसरा बादशाह कौन था?
सुलेमान।
सुलेमान। चौथा बादशाह।
दाऊद।
अब जब पहला बादशाह कौन है? सब बताएं, पहला बादशाह कौन है?
साउल।
दूसरा और तीसरा। दोबारा बताएं, पहला बादशाह कौन है?
साउल बादशाह।
दूसरा, तीसरा सुलेमान। साउल, दाऊद और सुलेमान जो है ये बादशाह कर गुजरे। अब ये वाक़या क्यों है? सैमुअल नबी का यहाँ पर दौर चल रहा है। खुदावंद कहता है कि मैं इनका हरावल और इनका चंडावल और इनके साथ साथ रहूंगा। इन्होंने जो कुछ मुझसे मांगा मैंने इसको दिया, रोटी भी दी, कपड़ा भी दिया और इनको मैंने मकान भी दिया। 40 साल बियाबानी सफर के अंदर रायन के जूते टूटे, रायन के कपड़े पुराने हुए, फरिश्तों की ग़िज़ा जो कि मनो सलवा है मैंने इनको खिलाई। लेकिन ये लोग आकर सैमुअल को कहते हैं, सैमुअल हमें एक बादशाह चाहिए। और खुदा ने कहा जा जाके इनके लिए बादशाह बना दे। देखिए पहले खुदा कहता है कि मैं बादशाह हूँ, लेकिन लोग कहते हैं कि हमें ये बादशाह नहीं चाहिए। आज भी यही हाल है, हम नहीं चाहते कि हमारा बादशाह हमारा खुदा हो। हम लोगों को अपना बादशाह बनाते हैं, लोगों के अंडर रहते हैं और ये तवक्को करते हैं कि खुदा हमसे बड़ा नहीं है। हम ये चाहते हैं कि लोग हमारे काम करें, ना कि जिंदा खुदा यहोवा पर हम एतमाद रखें, जो कि पहाड़ी के ऊपर इब्राहिम को कुर्बानी के लिए जानवर मुहैया करता है। तो खुदा को रंज तो आया, खुदा को थोड़ा दुख तो हुआ, लेकिन खुदा ने कहा ठीक है मेरे लोग हैं, मैं इनकी बात को मानूंगा। सैमुएल देख वो शख्स जरा, इसका नाम क्या है? साउल, जो अपने बाप के गधे ढूंढने के लिए निकला, जा जाकर इसको मसा कर। और बाइबल मुकद्दस बयान करती उसने जाकर उसको मसा किया और इसराइल का पहला बादशाह साउल बना। साउल अपने निस्बो आइन पर कायम नहीं रहा, सल्तनत जो थी पाश पाश हुई और उसका जो पड़ोसी है वो बादशाह बना। वो कौन था? दाऊद, जो कि कम सुन एक नौजवान था। अगला हिस्सा उसका बेटा बना सुलेमान बादशाह। अब जब सुलेमान बादशाह, जिसको हिकमत का ममदा कहा जाता है, यीशु मसीह के बाद सेकंड नंबर पे पुराने अहदनामे के इसके बाद निहायत हिकमत थी और खुदा की तरफ से उसको ये मिली थी और वो कौम बनी इसराइल का इंसाफ करता था। खैर ये हिस्सा इसी तरह आगे चलता रहता है और सुलेमान के बाद जो सल्तनत है वो दो हिस्सों में तकसीम हो जाती है। कितने हिस्सों में? दो हिस्सों में, यरूबाम और रहूबाम। पहले एक बादशाह वो कौन है? यहोवा बादशाह, फिर साउल बादशाह, फिर दाऊद बादशाह, फिर सुलेमान। फिर इसके बाद दो हिस्से रहूबाम और यरूबाम की हुकूमत तकसीम होगी। 10 कबीले एक तरफ चले गए, 2 कबीले एक तरफ चले गए और कुछ पता नहीं कोई कहाँ जा रहा है कोई कहाँ जा रहा है। एक कहलाया यरूशलेम, दूसरा कहलाया यहूदिया। और आज ये सल्तनत इसी तरह जो मुकीम है, 10 कबीले गुम चुके हैं, 2 कबीले हमारे पास मौजूद हैं जो कि मौजूदा इसराइल के अंदर आज भी हाजिर है। अब जब ये सल्तनत टूट गई तो फिर जो लोग थे अपनी मर्जी के मुताबिक हर काम करते। रहूबाम किसका बादशाह, युवास किसका बादशाह, आसा किसका बादशाह, यहोशफत किसका बादशाह, याकीम किसका बादशाह, यहोयाकीम किसका बादशाह, यहोशफत किसका बादशाह, आसा किसका बादशाह, हिज़किय्याह किसका बादशाह। ये सारे के सारे इसराइली बादशाह थे और ये जानते थे कि हमने क्या करना है। जब किसी कबीले की पसंद नहीं होती, उसकी बात को नहीं सुना जाता, वो कुछ लोगों को अलहदा करता और कहता जाओ मैंने अपना अलग बादशाह बना लिया है। पहले एक बादशाह, फिर दो दो बादशाह और अब तीन तीन बादशाह, कहीं और बादशाह, कहीं और बादशाह, अपनी मर्जी से बादशाह बनाए, जो मेरी बात माने वही मेरा बादशाह होगा। अब खुदा ने अपने लोगों से अपना मुंह है जो मोड़ दिया और खुदा चाहता है कि ये मेरे दोबारा मती हो। और जो सारे के सारे बादशाह थे अयाश, बुत परस्त और करप्ट किस्म के बादशाह थे, खुदा के कलाम से दूर थे। इस वजह से मिस्र की गुलामी से निकलने के बाद ये दोबारा कौन सी गुलामी में गए? बाबुल के असीरी के अंदर। और मलाकी नबी की किताब के अंदर लिखा हुआ है, अच्छाई और बुराई में तुम फर्क करो, अच्छे में और बुरे में तुम फर्क करो, और आफ्ताब सदाकत तलू होगा, उसकी किरणों में शिफा होगी, और मैं अपना बंदा आगे भेजूंगा ताकि वो इस राह को तैयार करे। और फिर यशायाह ने फरमाया, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ जो बादशाह होगा, जिसकी सल्तनत कभी खत्म नहीं होगी, जो यहूदा के तख्त पर अब से अब्दुल्लाबाद तक हुकूमत करेगा। वो बादशाह कौन था? मत्ती की इंजील, लूका की इंजील जब हम यहाँ पर पढ़ते हैं तो हमें एक वाक़ये के बारे में पता लगेगा कि आसमान से फरिश्ते आए, दूत आए और उन चरवाहों को आकर कहते हैं जो कि गलाबानी कर रहे हैं कि आज तुम्हारे लिए दाऊद के शहर बैतलहम में एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद, और उसका निशान यह होगा तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और जब उन्होंने इस बातों को सुना तो बाइबल मुकद्दस बयान कर दिया, फौरन अपना सब कुछ छोड़कर गए और जाकर उनको सजदा किया। और हेरोदीस भी इस बादशाह से डर गया था। ये वो बादशाह था जो कि अदना होकर एक ऐसी जगह पर पैदा हुआ जिसका कोई हाल मुनज़्ज़म नहीं था। फिर आगे खुदावंद यसू मसीह ने फरमाया, मैं इसराइल की मुमलकत को वापस लाऊंगा। और फिर जब यहाँ पर आपने 5 रोटी और 2 मछलियों का मुआवजा किया तो लोगों ने आपको बादशाह कहना शुरू कर दिया, लेकिन आपको ये बात अच्छी नहीं लगी क्योंकि अभी आपका वक्त नहीं आया, इसलिए आप वहां से गायब हो गए, उनकी नजरों से ओझल हो गए। अगला वक्त और आगे बढ़ता है और फिर बाइबल मुकद्दस आगे में बयान करती है कि यीशु मसीह इसी तरह अपने काम को सर अंजाम देते हैं। और फिर आगे ज़करिया की किताब 9वां बाब 9वीं आयत, यहाँ पर नबूवत लिखी है कि देख ऐ यरूशलेम खुश हो, ललकार, क्योंकि तेरा बादशाह आता है, वो हलीम है, गधे बल्कि जवान गधे पर सवार है। और यही नबूवत आगे अनाजील के अंदर पूरी होती है कि यीशु मसीह यरूशलेम के अंदर शाहाना तौर पर दाखिल होते हैं। उनका इस्तकबाल किसे किया जाता है? खजूर की डालियों से और होशना के नारों से। मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, होशना, वही बादशाह है। तो यहाँ पर लोगों ने एक्सेप्ट किया कि जो आने वाला बादशाह है वो यीशु मसीह ही होगा। लेकिन जब यहूदियों ने यह सुना कि ये यहूदियों का बादशाह है, यहूदियों का बादशाह एक ही बादशाह है और वो यहोवा बादशाह है, ये इंसान कभी बादशाह नहीं बन सकता, लेकिन उसको ये नहीं पता कि यीशु मसीह मुजस्समे कलाम है। हालेलुया, जो खुदा के मुंह से निकलता है। जब इस बात का हुआ तो आपको पकड़वाया गया, आपको मार दिया गया, आप तीसरे मुर्दों में से जी उठे और आसमान पर वापिस चले जाते हैं। ये सारा सेटअप होता गया और रसूलों ने जाकर इंजील की मुनादी को शुरू किया। और फिर रसूल फरमाते हैं, खुदा ना करे मैं किसी और चीज़ पर फख्र करूं सिवाय अपने खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की क्या है? कुदरत है। ये सारा वाक्य इसी तरह होता रहा। सल्तनत तो ख़त्म हो गई, अब हम कौन सी अब्दी सल्तनत की बात करते हैं? लेकिन खुदा ने दाऊद से वादा किया था कि तेरी सल्तनत कभी ख़त्म नहीं होगी, तेरे तख्त पर बैठने वाले की कमी नहीं होगी। क्या वो बात पूरी हुई कि नहीं? क्या वो बात पूरी हुई कि नहीं? कब हुई है? सुलेमान आया, मर गया, रहूबाम आया, यरूबाम आया, सल्तनत खत्म। बहुत सारे बादशाह, सल्तनत खत्म हो चुकी। क्या कोई बादशाह है इसराइल का? पूरी दुनिया का बताएं, है? वो बादशाह कौन है? वो यीशु बादशाह, जिसकी रान पर लिखा है बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा। वही बादशाह जो अपने लोगों को लेने के लिए आना है। इसलिए मुकाशफा की किताब के अंदर लिखा है, मैं दाऊद की असल और नस्ल सुबह का चमकता हुआ सितारा हूँ, जो कोई मेरे पास आता है वो हरगिज़ भूखा और प्यासा नहीं रहता। बाप में से निकला और मैं दुनिया में आया हूँ, राह हक और जिंदगी मैं हूँ। अब्दी सल्तनत तो वहीं की वहीं, अब कौन सी हम अब्दी सल्तनत की बात करते हैं? खैर इसको रोकते हैं और आगे बढ़ते हैं, पाकिस्तान की हिस्ट्री पर गौर करते हैं। 1965 की जब जंग का आगाज़ हुआ था तो यहाँ पर बहुत सारे उलमा, बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने इसके अंदर जद्दोजहद की और पाकिस्तान को बनाने के लिए आगाज़ किया। जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमें पता लगता है कि जंग अज़ीम का जब आगाज़ हुआ तो यहाँ पर 66% जो लोग थे वो गैर अक़वाम में से, जिनमें से 6% खून जो है वो मसीहियों का बहा, ताकि वो इस सरज़मीन को बनाएं। और कायद आज़म ने कहा था कि हम मिलकर एक ऐसी मुमलकत कायम करेंगे। पहले ना पाकिस्तान था ना हिंदुस्तान था, बल्कि एक अलग रियासत, इसका नाम बर्रे सगीर था, पाको हिंद था, जहाँ पर अछूती, फारसी और मुसलमान, मसीही, सिख, पारसी, हिंदू, बहुत सारी कौमें जो थी वो आबाद थी। और ये पहले इसलिए हुआ क्योंकि पहले यहाँ पर मुसलमान आबाद थे, गोरे बाहर से यहाँ पर आए कारोबार करने के लिए, अपनी यहाँ पर जगह बनाई, फिर यहाँ पर बढ़ गए और जब उनकी तादाद बढ़ती है तो उन्होंने इन्हीं को अपना मती बना लिया। और पहले जो पहली जो रुकन होकर पहली जो कमेटी थी वो मुस्लिम लीग काफ थी, जिसकी रहनुमाई जो थी वो कायदे आज़म ने की। फिर उन्होंने आपस में वोटिंग की और ये चाहते थे कि एक ऐसी मुमलकत वजूद के अंदर आए जिसके ज़रिया से हम आज़ाद रह सके। जब ये सिलसिला सारा इसी तरह पूरा हो रहा था तो 18 अप्रैल 1947 को एक शख्स जिसका नाम है दीवान SP Singha साहब, जिन्होंने इसके अंदर शमूलियत इख्तियार की और ये चाहते थे कि मैं यहाँ पर आऊँ। जनाब SP Singha साहब ने जब यहाँ पर शमूलियत इख्तियार की तो फिर उन्होंने वोटिंग की। क्या की कलीसिया? पहले हिंदुस्तान और मुसलमान और कायदे आज़म से सब एक थे, लेकिन एक ऐसा वाक़या वजूद के अंदर आया था कि इन्होंने गोरों पर हमला किया और हिंदू साथ थे। जब गोरे जीत गए तो हिंदू पीछे हो गए और इन्होंने कहा कि हमने नहीं बल्कि जो गैर अक़वाम है इन्होंने यहाँ पर हमला किया था। तो जो लोग थे, जो मुसलमान थे या दूसरे लोग थे, उन पर इन्होंने दबाव डाला और हिंदुओं को उन्होंने जॉब देना शुरू कर दी। और आज आप देखें इसीलिए वो इतनी ज़्यादा तरक्की याफ्ता, उनको अंग्रेज़ी भी बहुत ज़्यादा आती है क्योंकि उस ज़माने से वो पढ़ना शुरू हो चुके थे। फिर कौमी शायर अल्लामा इकबाल आए जिन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए से लोगों को जगाया। सर सैयद अहमद खान आए जिन्होंने पहली दफ़ा तालीम को दोबारा कहा उठो पढ़ो क्योंकि हमने यहीं पर कायम दायम नहीं रहना। वो यही चाहते थे कि हमारे कौम आगे बढ़े बल्कि ना के पीछे रहे। जब ये सारा सिलसिला चलता फिर आखिरकार जब ये अलहदा हो गए, कांग्रेस एक तरफ है और एक तरफ मुस्लिम लीग काफ है। फिर उन्होंने वोटिंग की। क्या की? वोट डाले और कहा कि देखते कि कौन सी सल्तनत ये अलहदा होती है या नहीं। इसी वाक़या के अंदर जब वोट डाले तो जो नतीजा था वो बड़ा ही ज़बरदस्त और हैरत अंगेज़ आया। नतीजा यह है कि दोनों का बराबर था। क्या था? इस साइड पे वोट भी एक तरफ थे और इस साइड पे भी वोट एक तरफ थे। हिंदू चाहते थे कि हमारी सल्तनत तो पहले भी कायम है और मजबूत हो जाए, लेकिन जो मुसलमान थे, कायदे आज़म जिनके रहनुमा थे, वो चाहते थे कि एक अलग मुमलकत कायम हो जहाँ पर हम अपनी मर्जी के मुताबिक अपने रस्म व रवाज के अंदर हर काम को सर अंजाम दे। दूसरी तरफ जब हम इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए आगे देखते हैं तो यहाँ पर चार ऐसे हमारे मसीही रहनुमा हैं जिन्होंने वोटिंग की थी तो पाकिस्तान वजूद के अंदर आया था। आप जानते हैं, हमें यह पता है कायद आज़म है, अल्लामा इकबाल है, सर सैयद अहमद खान है, चौधरी परवेज़ रहमत अली है, हफीज़ जलंधरी है। लेकिन क्या आपको यह पता है कि चार ऐसे शख्स थे अगर वो वोटिंग ना करते तो पाकिस्तान वजूद के अंदर भी ना आता। इसलिए कभी भी मत समझे कि हम अकलियत है। लोग तो हमें अकलियत कहते हैं, हम अकलियत नहीं बल्कि क्या है, अक्सरियत है। We not minority, बल्कि हम क्या है, मेजोरिटी है। हमारे पास पूरी अथॉरिटी है। और यहाँ पर जब हम रसूली अहवाल जो सीरीज़ हमने शुरू की हुई है, जब आप इसको देखेंगे तो यहाँ पर एक रसूल है हड़प्पा के अंदर, और जब हम दूसरी साइड पे जाते हैं जो पुराने पिछले इलाके उकाड़ा वाली साइड पे, वहाँ पर आज भी ऐसे खंडरात मौजूद हैं जहाँ पर खुदा के खादम ने आकर मुनादी की थी और मसीहियत का बीज बोया था, और इसलिए आज मसीही लोग पाकिस्तान के अंदर आबाद हैं। हालेलुया। ये मत समझिएगा हम मगरिब से मशरिक से कहीं से, ये हमारी ज़मीन है, बल्कि यहाँ पर खुदा के रसूल ने आकर मुनादी की थी और उसको नेज़ों के साथ इन लोगों ने मार दिया था जब वो वहाँ के मुखालफीन थे। और जो चार लोग यहाँ पर हमारे सामने आते हैं वो कौन थे? उनमें ऐसे बड़े ही नामवर जो लोग हैं वो शामिल थे। जब हम उनकी तारीख़ का और उनकी इक़्तिदार का जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं तो वो चार ऐसे बड़े लोग थे। कायदे आज़म के साथ उनका बड़ा उठा बैठना था और उन्होंने ये कहा था कि जब आप पाकिस्तान को बनाएंगे तो हम आपसे वादा करते हैं कि आप हर उस काम को करें जो हमारे लिए ज़रूरी है। उनके अंदर जो शामिल है वो है दीवान बहादुर SP Singha साहब, फिर इसके बाद दूसरे शख्स हैं चौधरी फजल इलाही, तीसरे हैं जोशुआ फजलुद्दीन और चौथे हैं चौधरी चंदू लाल। ये वो चार अशखास हैं जिन्होंने वोटिंग की तो चार वोट मुस्लिम लीग के ज़्यादा हुए और पाकिस्तान वजूद के अंदर आया। हालेलुया। और ये नहीं समझना कि हम ऐसे ही आगे, और मैंने आपको बताया यहाँ पर रसूल ने आकर क्या की थी, तो तभी मसीही लोग यहाँ पर आबाद है। ये नहीं समझना हम गोरे थे, हमें यहाँ पर रहे, हम यहीं पर पैदा हुए, हमारी ज़मीन भी यही है। हालेलुया। रसूल का नाम तो मैं नहीं बताऊंगा, आपको पता लग जाएगा। या आपको मैंने हिट दिया हुआ कि जब हम मसीह के हवारी जो हमने सीरीज शुरू किया है उसके अंदर कौन सा रसूल आपने देखना है जिसने बर्रे सगीर पाको हिंद के अंदर आकर जब मुनादी की थी उसको नेज़ों के साथ इन लोगों ने मार डाला था। तो मसीह लोग जो थे यहाँ पर आबाद थे। ये वो चार आदमी हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान जो वजूद के अंदर आया था। अगर ये वोटिंग ना करते तो पाकिस्तान वजूद के अंदर ना आता और एक बार फिर से जो हिंदू लोग थे वो कब्जा हो जाते। इसलिए ये हमारा मुल्क है, बेशक इन सब के बावजूद वो हमें एक्सेप्ट नहीं करते, लेकिन ये हमारा मुल्क है। यहाँ पर फिर भी हमें मुकम्मल हकूक़ नहीं मिलते, लेकिन फिर भी खुदा का शुक्र है कि हम आज़ादी के साथ दुआ कर सकते हैं। हालेलुया।
हालेलुया।
तीसरी सदी से लेकर 19वीं सदी के दरमियान के अंदर एक ऐसा लॉ ऑर्डिनेंस पूरी दुनिया के अंदर पास हो चुका था कि जो कोई बाइबल पढ़ेगा, बाइबल रखेगा, उसको क्या कर दी जाएगी? सजाए मौत दे दी जाएगी। क्या आज ऐसा है? शुक्र करते हैं खुदा का, कभी किया हो, रोज किया करे खुदा, हम कम से कम दुआ कर सकते हैं अपनी मर्जी से। आप देखिए कि जो 2-3 माह के अंदर हम जब घरों के अंदर कैद थे, घरों से नहीं निकल सकते थे, कई लोग तो निकले, लेकिन जो हुकूमत की पॉलिसी थी वो यही थी कि लोग जो थे वो बाहर ना निकले। लेकिन इन सब के बावजूद हमें एक बड़ी मुश्किल पेश आई कि हम घर के अंदर बंद थे, उस तरह कर नहीं सकते जिस तरह होता था, जिस तरह चहलकदमी जो थी वो हुआ करती थी। लेकिन बहरहाल इस बात को मद्देनज़र रखते हुए हम देखना खुदा की शुक्रगुजारी करने की खुदा ने हमें अब्दी सल्तनत अता की है। पाकिस्तान यहाँ पर मौजूद है, उमरा पैदा होते हैं, वुज़रा पैदा होते हैं, सब के सब ज़मीन के नीचे जाते हैं। लेकिन जिस सल्तनत की मैं आपको खुशखबरी देने के लिए आया हूँ वो सल्तनत क्या है? निकालिए मुकाशफ़ा की किताब, उसका 21वां बाब, वहाँ पर लिखा है, फिर मैंने नए आसमान और नई ज़मीन को देखा। पहला आसमान और पहली ज़मीन जो थी वो जाती रही और समंदर भी ना रहा। फिर मैंने शहर मुक़द्दस नए यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते हुए देखा। और यह वही यरूशलेम है जो पुराने अहदनामे के अंदर हमें नजर आता है। इसका जिक्र क्या है? बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि सब लोग अपने कामों के अंदर मसरूफ होंगे और यका यक आसमान से ऐसी आवाज़ आएगी जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है। हर कोई अपने काम के अंदर मसरूफ होगा और देखते ही देखते बादल जो है फट जाएंगे और हर एक आंख उसे देखेगी और वो भी देखेंगे जिन्होंने उसे छेदा था। और ज़मीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे, ताकि किसी भी मजहब से, किसी भी रिवाज से वो ताल्लुक़ रखते हैं, जिसने उसको कबूल नहीं किया होगा अब उसके लिए मौका ख़त्म हो जाएगा, टाइम लिमिट पूरी हो जाएगी और एक ही लोग, वही लोग दाखिल होंगे जिन्होंने उसको कबूल किया होगा। और बथेरे लोग ऐसे हैं जो भाग कर जाएंगे और ये कहेंगे, ऐ पहाड़ों हम पर गिर पड़ो, ऐ सल्तनतो हमें बचा लो, हमें खुदा के गज़ब से बचाओ। और बाइबल मुक़द्दस 19वें बाब के अंदर हमें पता लगता है कि कैसे शख्स की आमद हुई जिसका चेहरा कैसा है, नूरानी है, जो सफ़ेद घोड़े पर सवार है, जिसकी पोशाक सफ़ेद है और जिसके साथ आने वाले भी खूबसूरत है और नरसिंगे की आवाज़ के साथ जो है वापसी होती है। और ईमानदार जो है वो खुशी के साथ ललकारेंगे, क्योंकि मुबारक है वो जो पाक दिल है, क्योंकि वो उसको देखेंगे। हालेलुया। वही लोग उसको देखेंगे। इसी सारे वाक़या के अंदर बाइबल मुक़द्दस बयान करती है, मैंने देखा कि ज़मीन ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया, समंदर ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया, पाताल ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया, आलम अफसल ने अपने अंदर को दे दिया। मुर्दे सारे उठकर खुदा के हुज़ूर में खड़े हुए, क्या नेक, क्या बद, क्या जवान, क्या बूढ़े, जिन्होंने जिस तरह का बीज बोया होगा वो सारे उसके हुक्म के मुताबिक वहां पर होंगे और उनके जिस्मों को नया किया जाएगा, क्योंकि अब अदालत का वक्त आ चुका है। एक सल्तनत जो ख़त्म हो चुकी है, एक सल्तनत जो अब आने वाली है, और वो सल्तनत यीशु मसीह नासरी की है। सारे मुर्दे उठकर खड़े होंगे और यीशु मसीह के सामने जाएंगे। फिर मैंने देखा किताबें खोली गई, एक किताब जो अभी नहीं खोली गई वो किताब कौन सी है? कौन सी किताब है? और जिस किसी का नाम बर्रे की किताब के अंदर लिखा हुआ नहीं मिलेगा उसको वहां डाला जाएगा जहां रोना और दांत का पीसना है। सारी सल्तनतें खत्म हो जाएंगी, अर्श हो या फर्श हो, तख्त हो या रियासतें, हुकूमतें हो या इख्तियारात, सब चीज़ें उसके लिए और उसके वसीला से पैदा हुई। इब्तदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम ही खुदा था और कलाम मुजस्सम हुआ। और यीशु मसीह पूछेगा और अपने मुंह की उस तलवार से उन लोगों को मारा जाएगा जिन्होंने उस पर इल्ज़ाम किया होगा, उसको कबूल नहीं किया होगा। पाकिस्तान के अंदर हम रहते हैं, हमें हकूक़ नहीं मिलते, कोई बात नहीं, लेकिन खुदा उनका शुक्र है हम आज़ादी के साथ रहते हैं। लेकिन जिस सल्तनत की मैं आपको खुशखबरी देने के लिए आया हूँ, वहाँ पर सब लोग खुदा का चेहरा देखेंगे। हालेलुया। और वहाँ पर एक ऐसा दरख्त मौजूद है जिसके ऊपर 12 तरह के फल निकलते हैं और जिससे क्या है, कौमों को शिफा मिलती है। और वो दरख्त कौन है? खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी। हालेलुया। जो कोई उस पर ईमान लाएगा वो हलाक ना होगा, क्योंकि खुदा ने दुनिया से कि उसने अपना, ताकि जो कोई उस पर जिंदगी पाए। हमारी ज़िंदगी बड़ी कठिन है, हमने बड़ी आसानी से और बड़ी ही तेज़ी और बड़ी चालाकी और होशियारी के साथ इसको अबूर करना है। पहले हमने ईमान रखना है, फिर इसके बाद हमने बपतिस्मा लेना है, फिर हमने लगातार तालीम पानी है, फिर हमने एवेंजलिज्म करना है, अपने घराने को भी बचाना है, और आखिर में हमें साल्वेशन सक्सेस मिलेगी और अपनी सल्तनत हमारे लिए है। पतरस रसूल ने कहा, खुदावंद हम अपना सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे आए हैं, हमें क्या मिलेगा? तो खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, तुम तख्त पर बैठकर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। हालेलुया। एक सल्तनत ऐसी है जो कभी खत्म नहीं होगी और वो बादशाहों के बादशाह, खुदावंदों के खुदावंद है, यीशु मसीह नासरी की है, उसका बाप यहोवा, और जिसको हम मानने वाले हैं। हालेलुया। अब जो मौजूदा हालात चल रहे हैं, इमरान खान को कितने लोग पसंद करते हैं?
अभी जी
लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था बहुत सारी ऐसी वाकयात हैं जिनके मुताबिक हमें अच्छा नहीं लगता, लेकिन रोमियो का खत 13वां बाब पहली आयत के अंदर लिखा है, आला हुकूमतों के ताबिया रहो, उनकी बातों को मानो, क्योंकि वो तुम्हारे क्या हैं, हाकम हैं। तो हमें उनके अंडर रहना है, हमें बुरा लगे या दुख लगे।
खुदा नहीं चाहता था कि कोई बादशाह हो। इसराइल ने खुद कहा हमें एक जिस्मानी बादशाह चाहिए। उनकी इज्जत करें और उनके लिए भी दुआ करें कि वो हमारे लिए अच्छा कानून जो है वो पास करे। किसी से नफरत ना रखे, क्योंकि जो आला हुकूमतें हैं ये हमारे मुल्क के निज़ाम को चलाते हैं। अगर ये निज़ाम ना रहे तो सारी जो हुकूमतें हैं वो पाश पाश हो जाएंगी। खुदा अलीम आप सबको इस कलाम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। खुदावंद यसू मसीह के नाम में कदीमुल अय्याम या रब्बुल आलमीन।
आमीन।
हालेलुया।